दोस्तों, देखिए डायरेक्शन के टॉपिक में सबसे पहले हमें चार डायरेक्शंस के बारे में पता होना चाहिए। अब देखिए मेरी सबसे पहले आती है जी main directions, main directions. अब देखिए सबसे पहले main directions में क्या होता है, मेरी चार main directions होती हैं, ईस्ट वेस्ट नॉर्थ साउथ। अब देखिए अब पेपर में मैं क्या करूंगा जी, सबसे पहले मैं एक ऐसा डायग्राम बनाऊंगा। अब इस वाली डायरेक्शन को मैं मानूंगा जी ईस्ट, इसके सामने वेस्ट, आपके सामने नॉर्थ और आपके नीचे साउथ। तो सबसे पहले ईस्ट वेस्ट नॉर्थ साउथ। देखिए पेपर के अंदर सबसे पहले मेरे को चार डायरेक्शन के बारे में पता होना चाहिए। अब मान लीजिए एक पर्सन नॉर्थ की तरफ फेस करके खड़ा है या चल रहा है, तो देखिए उसका राइट किधर होगा जी, इधर, इधर इसका राइट, इधर इसका लेफ्ट। अगर कोई पर्सन ईस्ट की तरफ फेस करके खड़ा है ऐसे, तो इधर उसका राइट और इधर उसका लेफ्ट। अगर कोई वेस्ट की तरफ फेस करके खड़ा है ऐसे, तो इधर उसका राइट और इधर उसका लेफ्ट। और अगर कोई पर्सन साउथ की तरफ फेस करके खड़ा है तो इधर इसका राइट और इधर इसका लेफ्ट। तो सबसे पहला काम, मुझे चार main directions बिल्कुल क्लियर हों। नेक्स्ट आता है जी एडिशनल, एडिशनल या cardinal directions, एडिशनल या cardinal directions. अब देखिए सबसे पहले मुझे चार main directions पता लग गई। अब पहले मैं एक डायग्राम बना लेता हूं जी ऐसे बिल्कुल, ईस्ट वेस्ट नॉर्थ साउथ। तो ये हो गई जी मेरी चार main directions. अब मैं क्या करता हूं, एक लाइन मैंने इसके बीच में खींची ऐसे और एक लाइन मैंने इसके बीच में खींची जी ऐसे। अब ये बन गई मेरी चार एडिशनल डायरेक्शन। कौन कौन सी, तो इसका नाम पहले ये और फिर ये, तो इसको क्या बोलूंगा जी, नॉर्थ ईस्ट, इसको जी नॉर्थ वेस्ट, इसको साउथ ईस्ट और इसको जी साउथ वेस्ट। तो north east, north west, south east, south west. अब मान लीजिए एक पर्सन नॉर्थ ईस्ट की तरफ फेस करके खड़ा है ऐसे, तो यहां उसका राइट और यहां उसका लेफ्ट। अगर कोई नॉर्थ वेस्ट की तरफ फेस करके खड़ा है जी, तो इधर उसका राइट और इधर उसका लेफ्ट। अगर कोई साउथ ईस्ट की तरफ फेस करके खड़ा है ऐसे, तो इधर उसका राइट और इधर उसका लेफ्ट। और अगर कोई साउथ वेस्ट की तरफ खड़ा है जी ऐसे मुंह करके, तो इधर इसका राइट और इधर इसका लेफ्ट। तो पेपर के अंदर सबसे पहला मेन काम डायरेक्शन में मुझे चार main directions बिल्कुल क्लियर हों और चार एडिशनल डायरेक्शन बिल्कुल क्लियर हों, तो आठ की आठ डायरेक्शन मेरे माइंड में बिल्कुल क्लियर और लेफ्ट राइट में मुझे कोई प्रॉब्लम ना हो। नेक्स्ट उसके बाद आता है जी देखिए ये कंप्लीट सर्कल होता है तो ये कितने डिग्री का होता है जी? 360 डिग्री का। अब मैंने इसके बीच में एक लाइन खींची, अब ये हो गया जी 180 180। फिर मैंने इसके बीच में एक और लाइन खींची तो अब ये हो गया जी 90 डिग्री। अब देखिए ये दो लाइनें खींचने से मेरी बन गई चार main direction. कौन कौन सी? ईस्ट, वेस्ट, नॉर्थ, साउथ। तो इससे मुझे क्या पता लगा, अगर एक पर्सन नॉर्थ की तरफ फेस करके खड़ा है या जा रहा है, अगर यहां से बोला जाता है कि वो 90 डिग्री राइट मूव किया तो यहां से 90 डिग्री राइट मूव करेगा तो वो ईस्ट पर पहुंच जाएगा, फिर इससे 90 डिग्री राइट मूव किया तो वो साउथ पर पहुंच जाएगा, और अगर साउथ से वो 90 डिग्री लेफ्ट मूव करता है तो वापस ईस्ट पे पहुंच जाएगा। तो मुझे पता लग गया कि दो main directions के बीच में 90 डिग्री का एंगल बनता है। अब मैं एक लाइन इसके बीच में खींचता हूं जी ऐसे, और एक लाइन इसके बीच में खींचता हूं जी ऐसे। तो ये दो लाइनें खींचने से मेरी बन गई चार एडिशनल डायरेक्शंस। कौन कौन सी? North east, north west, south east, south west. अब देखिए एक main direction और एक एडिशनल डायरेक्शन के बीच में 90 का हाफ हो गया 45। तो यहाँ पे अगर एक पर्सन नॉर्थ की तरफ फेस करके खड़ा है, अगर वो वहां से 45 डिग्री राइट मूव करता है तो पहुंचेगा नॉर्थ ईस्ट पे, फिर 45 मूव करेगा तो ईस्ट पे, और यहां से अगर वो एडिशनल पे खड़ा है और यहां से 90 डिग्री मूव करता है तो साउथ ईस्ट पे। तो एक main direction और एक एडिशनल डायरेक्शन के बीच में 45 डिग्री का एंगल बनता है। फिर मान लीजिए यहां से बोलता है फ्रॉम लेफ्ट, या बोलता है जी फ्रॉम लेफ्ट टू राइट, या बोलता है जी clockwise rotation, clockwise rotation. तो तीनों का मतलब एक ही है कि घड़ी की दिशा में घूम रहे हैं, मतलब घड़ी कैसे चलती है जी, ऐसे क्लॉकवाइज। तो मेरी मूवमेंट ऐसे हो रही है जी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में। देखिए क्लॉकवाइज डायरेक्शन 45 डिग्री, 90 डिग्री, 135, 180, तो क्लॉकवाइज डायरेक्शन में इसको घुमा देंगे। नेक्स्ट अगर इसके बाद बोलता है जी फ्रॉम राइट, या बोलता है जी फ्रॉम राइट टू लेफ्ट, या बोलता है जी anti clockwise rotation, anti clockwise rotation. तो देखिए इसमें क्लॉक ऐसे मूव हो रही थी, अब उसका रिवर्स में, तो अब ऐसे हो रहा है जी मूवमेंट। कैसे हो रहा है? ऐसे। देखिए यहां से एंटी क्लॉकवाइज 45 डिग्री, 90 डिग्री, 135, 180, तो एंटी क्लॉकवाइज रोटेट हम कर देंगे। शॉर्टेस्ट या मिनिमम डिस्टेंस। अब मान लीजिए यहां पर है जी एक पॉइंट ए, आपको बोला कि एक पर्सन ने पॉइंट ए से चलना स्टार्ट किया और वो चला साउथ को, तो देखिए साउथ किधर जी, नीचे को, यहां पे, और वो पहुंच गया जी पॉइंट बी पर। अब ए से बी चला कितना जी, थ्री किलोमीटर। अब मान लीजिए यहाँ से बोलता है कि वो लेफ्ट मूव किया तो लेफ्ट इधर को, और कितना चला जी? फोर किलोमीटर, और कहाँ पहुँच गया? पॉइंट सी पर। तो अगर यहाँ पे आपसे पूछे कि वो पॉइंट ए से पॉइंट बी और पॉइंट बी से पॉइंट सी गया तो उसने टोटल कितना डिस्टेंस ट्रेवल किया, तो देखिए थ्री प्लस फोर यानी कि सेवन किलोमीटर मेरा आंसर आ गया। अब जहाँ से कोई भी पर्सन चलना स्टार्ट करता है इसको बोलते हैं जी स्टार्टिंग पॉइंट। क्या बोलते हैं जी? स्टार्टिंग पॉइंट। और जहाँ पर आकर के रुकता है इसको बोलते हैं जी एंडिंग पॉइंट या डेस्टिनेशन पॉइंट। एंडिंग पॉइंट या डेस्टिनेशन पॉइंट। अब अगर आपको बोलता है कि वो ए से बी और बी से सी नहीं गया, अगर वो डायरेक्ट ए से सी जाए ऐसे, तो नेचुरल सी बात है कि अगर वो ए से सी जाएगा तो उसे कम दूरी तय करनी पड़ेगी। तो देखिए ए बी सी, तो आपने छोटी क्लासों में एक पाइथागोरस वाली थ्योरम पढ़ी होगी, इसको बोलते हैं जी परपेंडिकुलर, इसको बोलते हैं जी बेस, और ये होता है जी मेरा हाइपोटेन्यूज। तो मेरे को हाइपोटेन्यूज निकालना है, ठीक है जी। तो हाइपोटेन्यूज का फार्मूला होता है जी अंडर रूट में परपेंडिकुलर का होल स्क्वायर प्लस बेस का होल स्क्वायर। तो यहाँ पर मतलब एसी है अंडर रूट में ए बी का होल स्क्वायर प्लस बीसी का होल स्क्वायर। अब देखिए ए बी कितना है? थ्री किलोमीटर, तो थ्री का होल स्क्वायर प्लस बीसी क्या है जी? फोर का होल स्क्वायर। तो मेरा क्या आ गया? थ्री का स्क्वायर इज नाइन प्लस फोर का स्क्वायर इज सिक्सटीन, तो दैट इज ट्वेंटी फाइव, और ट्वेंटी फाइव का अंडर रूट निकालेंगे तो क्या आएगा आंसर? फाइव किलोमीटर। तो यहाँ पर मेरा हाइपोटेन्यूज आ गया जी कितना? फाइव किलोमीटर मेरा आंसर आ गया। अब ये तो बाई चांस वाली बात है कि मैंने तीन और चार माना तो पाँच आ गया, वहाँ पेपर में कुछ भी आ सकता है। तो जब भी ऐसे में फिगर आएगी आपको पता लगे कि ऐसे में कुछ निकालना है तो आपने वहाँ याद रखना है कि मुझे पाइथागोरस वाला फॉर्मूला लगाना है, या फिर आएगा फाइंड द shortest distance या मिनिमम डिस्टेंस। फिर उसके बाद कई बार पूछ लेता है जी shadow at the time of shadow at the time of sunrise, shadow at the time of sunrise. अब देखिए ये चार डायरेक्शंस होती हैं, ईस्ट वेस्ट नॉर्थ साउथ, ये मेरा मिड पॉइंट होता है। तो ऐसे ही मान लीजिए यहाँ पर एक पर्सन खड़ा है, अब sunrise की बात करता है मॉर्निंग की, तो मॉर्निंग में सन यहाँ ईस्ट से निकलता है जी, तो यहाँ पे सन है, यहाँ पे पर्सन खड़ा है, तो इसकी जो shadow है वो यहाँ पड़ेगी जी, कहाँ पे? वेस्ट में। और नेक्स्ट है जी एक और, अगर फिर बोलता है जी Shadow at the time of shadow at the time of sunset, shadow at the time of sunset. तो देखिए ये चार direction है, ईस्ट, वेस्ट, नॉर्थ, साउथ। ये मेरा मेन पॉइंट है जी। यहां पर ये पर्सन खड़ा है एक। अब देखिए मॉर्निंग में सुबह के टाइम पे सन यहां था, इवनिंग में सन कहां होगा, तो सन यहां पर वेस्ट में जा चुका होगा, तो उसकी shadow कहां पड़ेगी जी, उसकी shadow पड़ेगी ईस्ट में। अब देखिए मैं आपको ये दो लाइनें ऐसे भी लिखवा सकता था, पर मैंने ये डायग्राम से क्यों समझाया, ताकि sunrise लिखा हुआ है तो सुबह अगर सन यहाँ है तो shadow उसके ऑपोजिट वेस्ट में, और शाम को अगर सन वेस्ट में है तो shadow उसके ऑपोजिट ईस्ट में। तो इस कंसेप्ट से आपका shadow वाले क्वेश्चन भी हो जाएंगे।